तो चलिए आज हम बनाते हैं आलू बटाटा का हल्वा जो की फास्ट में यूज करते हैं बहुत टेस्टी लगता है तो चलिए सबसे पहले हमने कड़ाई अल्रेडी गरम होने को रख दी है अब इसके अंदर हम देसी गी डाल देते हैं यह अल्रू देसी घी में ही टेस्टी लगता है और उसी में यह बनता है तो इस तरह से हमने कटोरी भर के घी टाल दिया है गी थोड़ा सा घरम हो जाएगा उसके बाद हमने इसमें हमारे ड्राइफ्रूट में हमने लिया है काजू और हमने लिया है बदाम आप चाहे तो इसमें किश्मीश होगेरे और यह जो च बस राइटू रोज हो जाए खोड़े से, उतना ही हमें करना है, इसी के साथ हमने आदा किलो के आसपस यह आलू है, जिसे हमने बॉइल करके, मैश करके रखा है, उसे भी डालना चालू बढ़ देते हैं, देखिए, बहुत ही अच्छी खुजबू आने लग गई है, अब इन आलू को हमने तक तक भूनना है, जब तक यह ब्राउन हो जाते हैं, और अच्छी तरह से रोस हो जाते हैं, देखिए, यह हमारे अलू बहुत ही अच्छी तरह रोस्ट हो रहे है, इसकी बहुत ही बढ़िया, सौंधी सौंधी खुजबू भी आने लग गई है, अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, हमारा यह इलाइची पाउडर है, जो हमने वन टेबल स्पून रखा हैं, वो डाल द करते हैं, यह हमने चीनी डाल के करीबन इसे फिर से मिक्स करना चालू करना है, और साथ ही साथ हमने थोड़ा सा दूट डाल देना है इसके अंदर, एक कटोरी जितना, और अब इसे हम फाइनली चलाते रहेंगे, हमने इसे छोड़ना नहीं है, नहीं तो गुठली आ अबी इसे सेट होने देना है, उसके बाद सव करने है, हमारा आलू का हल्वा बिलकुल सेटल होके रेडी हो गया है अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं आलू का हलुआ बिल्कुल हेल्दी और टेस्टी रेडी है इसे इस तरह हम थोड़े से बदाम के साथ गार्निश कर देते हैं देखिए आपका फास्ट होता है जब भी तो ये एक बॉल आप लेंगे चाहिया दूसरे तो बहुत ही हेल्दी है और पेट भी भर जाता है एक मील क की तरह हो जाता है ब्रेकफास में आप ले सकते हैं तो आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कीजिए चलिए एक और हैल्दी रिसीपी के साथ आपको मिलती है नहा मलोत्रया धन्यवाद